नमस्कार, आप देख रहे हैं nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। पूरे भारत में कोरोना की प्रकोप जो है वो बढ़ती जा रही है। लगातार कोरोना पूरे देश को अपनी चपेट में ले रहा है। तो वहीं आपको बता दें कि बिहार में भी कोरोना दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। लगातार कोरोना का प्रकोप जो है वो जारी है। तो वहीं आपको अगर बता दें कि बीते दिन कोरोना के अगर मामले देखें तो पूरे प्रदेश में अगर बात करें तो 24 घंटे में छह सौ चौरासी मामले सामने आए हैं। तो वहीं सिर्फ बिहार की राजधानी पटना में 250 से ऊपर मामले जो हैं वो सामने आए हैं, तकरीबन 250 से ऊपर। अब इस चीज को देखते हुए, अब कोरोना के लगातार बढ़ते प्रकोप को देखते हुए पटना हाईकोर्ट ने बिहार सरकार को सख्ती दिखा दी है और सख्त निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट ने नीतीश सरकार को यह कह दिया है कि 60 साल से 60 साल से अधिक उम्र के जो भी लोग हैं उनका कोरोना जो जांच है वो अनिवार्य होगा। अब कोरोना जांच अब उन हर 60 साल से ऊपर के व्यक्ति का होगा और यह अनिवार्य है। इस बात को लेकर पटना हाईकोर्ट ने बिहार सरकार को सख्त निर्देश दे दिए हैं और इसका जो जांच रिपोर्ट है यह भी पटना हाईकोर्ट ने कहा है बिहार सरकार को कि जल्द से जल्द सामने उसे पेश किया जाए, क्योंकि लगातार जो है पूरे देश में कोरोना फिर से बढ़ता जा रहा है। अभी ठंड का वक्त है और पूरे प्रदेश की अगर बात करें, बिहार प्रदेश की बात करें तो बिहार में भी लगातार कोरोना जो है वो बढ़ता जा रहा है। बीते दिन की अगर बात करें तो कोरोना से सात मौत भी हो चुकी है, तो वहीं छह सौ चौरासी मामले सामने आए हैं। और सिर्फ अगर बात करें पटना की, बिहार की राजधानी पटना की बात करें तो तकरीबन ढाई सौ से ऊपर का मामला सामने आ रहा है कोरोना को। तो यानी कि कोरोना जो है ठंड में लगातार और बढ़ता जा रहा है। कोरोना के प्रकोप से पूरा प्रदेश भी हिला हुआ है। तो इसी को लेकर आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट ने यह निर्देश जारी कर दिया है बिहार सरकार को और पूरा जो रिपोर्ट है वो मांगा है। 60 साल से अधिक जो भी उम्र के व्यक्ति हैं उनका कोरोना जांच जो है अब अनिवार्य होगा, यानी कि अब कोरोना जांच हर एक 60 साल से अधिक व्यक्ति का होने वाला है। कोरोना के जो केसेस बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए अब स्वास्थ्य विभाग पर भी सवाल खड़ा होता दिख रहा है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे के लिए भी यह एक बहुत बड़ी चुनौती हो गई है। बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती हो गई है कि कोरोना के बढ़ते प्रकोप को किस तरह जो है प्रदेशवासी जो हैं वो किस तरह साथ आकर मिलकर जो है इसे कम करने में सहयोग करेंगे। खैर, फिलहाल जो बात हम करें यहाँ पर तो पटना हाईकोर्ट ने जो है वो सख्ती तो दिखा दी है नीतीश सरकार को और इस पर अब सवाल जो है स्वास्थ्य विभाग का भी खड़ा होते दिखाई दे रहा है। साथ ही आपको बता दें कि कोरोना के बीच जो इतना ज़्यादा कोरोना का प्रकोप बढ़ा वो इसका एक खामियाजा इसलिए भी अब लोगों को भुगतना पड़ रहा है क्योंकि बिहार विधानसभा चुनाव से जब जब से चुनाव शुरू हुआ है तब से लेकर अब तक की अगर बात करें तो isolation centre पर ठीक से अब जायज़ा नहीं लिया जा रहा है। जितने भी डॉक्टर्स हैं वो अब मरीज़ों को देख नहीं रहे हैं, उनकी देखभाल जो हो रही है वो अब ठीक से नहीं हो रही, क्योंकि isolation centre पे जितने भी कोविड के मरीज़ रहते थे वो अब isolation centre छोड़कर चले गए हैं। और इस बीच जब हाल ही में विधानसभा चुनाव ख़त्म हुआ, उससे पहले से, यानी कि विधानसभा चुनाव से पहले आलम फिर भी ठीक था, जो डॉक्टर्स हैं वो लगातार isolation centre में, isolation वार्ड में जो कोविड के पेशेंट हैं उनकी निगरानी करते थे, लेकिन चुनाव के बाद से इस बीच इसमें बड़ी ढील दे दी गई और अब जो है फिर से इसमें जो है कमर कस ली गई है। और अब मैं आपको बता दूं कि isolation centre में फिर से अब कोविड के मरीज़ों को जो है बिल्कुल उन पर पैनी नज़र होगी और कोविड बढ़े ना, coronavirus का संक्रमण फैले ना, इसको लेकर जितने भी isolation centre हैं उन पर डॉक्टर्स की तमाम निगरानी होगी। साथ ही साथ आपको बता दें कि अब isolation, अगर आप होम isolation में हैं तो उसके लिए भी स्वास्थ्य विभाग की टीम जो है आपके घर में आकर विजिट करेगी और साथ ही साथ मौके पर का भी जायजा लेगी। यानी कि अब फिर से स्वास्थ्य विभाग ने जो है कमर कस ली है और isolation centre पर जितने भी कोविड के मरीज़ हैं जो isolation में हैं उन पर अब जो है पैनी नज़र रखी जाएगी। तो फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त, देखते रहिए Nation News. धन्यवाद।